अपसा करती हैं आप सब अच्छे होंगे मैं अच्छी हूँ और यहां पर मैं ओल की सबजी की रिस्पी लेगे आई हूं इसे बहुत लोग सूरनी की सबजी बोलते हैं यह थोड़ी पहले की वीडियो है तो मैंने सब चलो आप लोग के साथ सेयर करती हूं तो जब इसे ना हम लोग जब इसको कट करते है ना तो बहुत ज़्यादा इचिंग होने लगती हाथों में तो इस तरह से सरसो हाथों में लगा किया जाता है तो मैंने सरसो का तेल ना हाथों में अपने लगा लिया है और यह जीतिया में बनाया जाता है ओल की सबजी हम हाथ को पानी में डाल देते हो तो और यहां पर मैं इसे बॉइल को रूंगी हलका नमक डाल के और यह सब्जी जो होती है ना बहुत ज्यादा हेल्दी होती है क्योंकि यह क्योंकि जमीन के नीचे से यह निकलती है मतलब जो कहा जाता है ना कि इस ट्रैफ की सब्जी होती है तो वह ज्यादा हेल्दी होती है तो इसे मैंने बॉइल कर लिया हलका मैंने इसमें हल्दी पाडर भी डाला था और यह देखो बॉइल हो चुका बहुत अच्छे से अब इसे मैं बनाऊंगी तो चलिए बनाना स्टा पाड़ा बॉइल करके जो मैंने ओल रखा था उसे मैं इसे फ्राइ कर दूगी आप इसे डिप प्राइ कर दो तो ज्यादा मतलब यह अच्छा लगता है तेस्टी लगता है तो यहां पर सभी को मैंने डाल दिया है और जब यह अच्छे से थोड़ा इसका कलर चेंज हो जा लिए और यह थोड़ा सा प्याज अद्रेक लहसुन और इसका पेश्ट मैंने डाला है और साथ ही साथ जो बेसिक मसाले जो होते हैं वह मैंने डाल दिया है तो इस ट्रैप से टाल कि और सारे मसाले को मैं अच्छे से भूलोंगी जब तक मतलब कड़ा ही तेल ना छोड़ने इसमें मैं थोड़ा नमक स्वादनों सा डाल देती हूं और यह ओल जो होता है ना थोड़ा सा मतलब मुह में लगता है मतलब कि मुह में थोड़ा खाने पे जलन सा थोड़ा लगता है तो इसलिए मैं इसमें टमाटर डाल रही हूं और निम्बू भी डाल सकते हैं आप इसम तो जिसे ना मुम में ना वह लगता नहीं है तो बहुत सारा इस ट्रैप सो हो जाता है बनाने पर तो यह बिल्कुल भी हारे स्टार में मैंने आप लोगों को बताया है बताना कैसी लगी और सपोर्ट करना दोस्तो अभी कोई वीडियो में बना नहीं रही हूं यह पहली की व बाइ बाइ टेक केर